हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे GATE Syllabus के बारे में। थोड़ा सा GATE के सिलेबस को समझने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या पूछा जाता है, ठीक है, हमको तैयारी स्टार्ट कैसे करनी है, क्योंकि सबसे बड़ा जो कन्फ्यूजन होता है ना, खासकर जो नए जो नई नई तैयारी कर रहे हैं, अभी तैयारी शुरू कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, उनके लिए GATE के सिलेबस को समझना, GATE के क्वेश्चन पैटर्न को समझना, क्योंकि जब हम अचानक से पहली बार जब GATE का क्वेश्चन देखते हैं तो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन ये होता है कि हम कहाँ से स्टार्ट करें, या ये जो पूछा गया वो किस पोर्शन से पूछा गया, कहाँ से पूछा गया है, हमको क्या करना चाहिए, ठीक है। तो हमसे जब वो बनता नहीं तो हमको क्या लगता है कि टफ है, ऐसा लगता है कि GATE बहुत टफ है, इतना आसान नहीं है। लेकिन धीरे धीरे जब आप स्टार्ट करते हो ना, चालू करना, एक एक चैप्टर को पकड़ के, एक एक टॉपिक को पकड़ के बनाना स्टार्ट करते हो, तो वो चीज़ों फिर समझ में आती है, ठीक है। और आपको अगर आसान बनाना है GATE को, ठीक है, तो आपको सबसे पहले ना सिलेबस को समझना पड़ेगा, टॉपिक को समझना पड़ेगा कि किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि लगभग 20-30 सालों से वही चीज़ें रिपीट हो रही है, मतलब उसी टाइप का ही क्वेश्चन या उसी पैटर्न के या उस सब्जेक्ट से जो वेटेज है ना वो फिक्स है, और उस सब्जेक्ट से किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है ना वो फिक्स है लगभग। वो अभी मैं बताऊंगा कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है कि मैंने GATE का कोर्स लॉन्च कर दिया है, ठीक है। अभी उसमें आपको कंटेंट ज़्यादा नहीं मिल रहा है, पुराने प्रीवियस जो वीडियोस है वही कंटेंट है। कंटेंट हम लोग अब बनाना शुरू करेंगे, ठीक है। 21 मार्च से, मतलब 21 मार्च से मैं लाइव क्लास शुरू करने वाला हूं, तो आप लोग जल्दी से एनरोलमेंट करना आप शुरू कर दो, ठीक है। पिछले वीडियो में मैंने तो सब कुछ बता दिया है फीस और ऑफर के बारे में। एक और चीज़ आपको बताता हूँ कि इंस्टॉलमेंट में भी आप अपना फीस पे कर सकते हो, और मैं बोलूँगा कि आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन करें, क्योंकि जितना जल्दी हम लोग स्टार्ट करेंगे ना पढ़ाई करना, जितना जल्दी स्टार्ट करेंगे उतना हमको समय मिलेगा, उतना अपना preparation क्या होगा, अच्छा होगा, ठीक है। क्योंकि GATE का सिलेबस ऐसा नहीं है कि कुछ ही महीनों का काम है कि आखिरी के 2-3 महीने में हम लोग पढ़ लेंगे, वैसा नहीं होता है। आखिरी के 2-3 महीने में पढ़ने से कोई रैंक नहीं आता, आप कट ऑफ क्लियर कर लोगे, बट अगर आपको रैंक चाहिए, पीओएसयू में जॉब चाहिए या अच्छे आईआईटी में एडमिशन चाहिए, तो फिर आपको preparation अर्ली स्टार्ट करना पड़ेगा। मुझे लगता है सिक्स सेम से ही स्टार्ट कर देना चाहिए, एटलीस्ट सिक्स सेम से आपको GATE का preparation स्टार्ट कर देना चाहिए, ठीक है। तो जब आप खुद से preparation स्टार्ट करोगे तो उसमें समय लगेगा चीज़ों को, ठीक है। लेकिन मैं जब आप पढ़ाऊंगा ना तो टू द पॉइंट आपको पढ़ाऊंगा, और एकदम आपका पूरा टाइम भी बचेगा और बेसिक से पूरा हाई लेवल तक भी पढ़ाऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा सिलेबस को हम लोग पहले समझते हैं। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स के सिलेबस को भी मैं छोड़ रहा हूँ अभी के लिए, ठीक है।
इसको बाद में देखेंगे। मेन हम लोग अभी Metallurgy में आते हैं, और हालांकि मैं आपको इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स भी पढ़ाऊंगा, ठीक है, ऐसा नहीं कि केवल Metallurgy पढ़ाऊंगा, इंजीनियरिंग मैथ्स भी पढ़ाऊंगा, रीजनिंग भी पढ़ाऊंगा, ठीक है, क्योंकि पंद्रह पंद्रह नंबर का दोनों आता है और थर्टी मार्क्स मायने रखता है, बहुत ज़्यादा मायने रखता है थर्टी मार्क्स। अपने को एक, एक मार्क्स भी नहीं छोड़ना, पढ़ाई ऐसा करना है कि एक नंबर भी अपने को छोड़ना नहीं है, एक टॉपिक भी नहीं छोड़ना है, इस लेवल की तैयारी करनी है, ठीक है। देखो पहले तो मेटलर्जिकल थर्मोडायनेमिक्स देखो। मेटलर्जिकल थर्मोडायनेमिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है GATE के लिए। विदाउट आप थर्मोडायनेमिक्स को समझे, ठीक है, Metallurgy को पूरी तरीके से नहीं समझ सकते, ठीक है। और बहुत ज़्यादा वेटेज है, हर साल मतलब आपको चार से पाँच क्वेश्चन आपको मिलेगा, ठीक है, दो से तीन क्वेश्चन आपको न्यूमेरिकल मिलेगा, ठीक है, दो तीन क्वेश्चन न्यूमेरिकल मिलेगा, एक दो क्वेश्चन आपको थ्योरी का भी मिलेगा थर्मोडायनेमिक्स में, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स में बेसिकली किस टाइप का क्वेश्चन आपका ज़्यादा आता है, वो आपका आता है फ्री एनर्जी एंट्रोपी से रिले-, से रिलेटेड, ठीक है, किससे रिलेटेड आता है, फ्री एनर्जी और एंट्रोपी, डेल जी और डेल एस से रिलेटेड सबसे ज़्यादा आपका क्वेश्चन आता है। डेल जी से रिलेटेड जैसे आर टी एल एन के, आप लोग पढ़ोगे minus R T L N K, इस फॉर्मूले से काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं आपका, ठीक है। फिर आपका एंट्रोपी और एंथैल्पी से सारे क्वेश्चंस बनते हैं, एंट्रोपी और एंथैल्पी से, ठीक है। मैक्सवेल रिलेशन का कुछ क्वेश्चन आता है, है ना। केमिकल पोटेंशियल से थ्योरी क्वेश्चंस बहुत बनते हैं केमिकल पोटेंशियल से, ठीक है। और सॉल्यूशन, आइडियल रेगुलर सॉल्यूशन से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। मिक्सिंग से, जब आप दो चीज़ों को मिक्स करते हो, ठीक है, मिक्सिंग में फिर फ्री एनर्जी में क्या चेंज आता है, एंट्रोपी में क्या चेंज आता है, ये क्वेश्चन बहुत ही कॉमन है, हर बार पूछा जाता है, ठीक है। गिब्स फेज रूल से आपका थ्योरी आता है, ठीक है। Phase diagram, lever rule, lever rule से तो फिक्स है, मान के चलो एक क्वेश्चन आपका लीवर रूल से आएगा ही आएगा, ठीक है। फेज डायग्राम से भी आएगा, थ्योरी क्वेश्चन आपका फेज डायग्राम से आएगा, न्यूमेरिकल आपका आएगा लीवर रूल से, ठीक है। फ्री एनर्जी वर्सेस कॉम्पोजिशन, ये भी है इंपॉर्टेंट। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, जो मैं आप बता रहा हूँ ना के वाला, कि यहाँ पे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, तो इससे रिलेटेड एक नया क्वेश्चन बन जाता है आपका ये फॉर्मूले से, ठीक है। एक्टिविटी, इलिंगम डायग्राम से, इलिंगम डायग्राम से आपका एक दो, अ, थ्योरी क्वेश्चन बन सकता है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड जो बनता है ना, सब इसी से ही बनता है, है ना। यहाँ पे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, एक्टिविटी हो गया, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हो गया, ये है, ठीक है। फिर thermodynamics of solution, solution thermodynamics जिसको बोलते हैं हम लोग, दो तीन चीज़ों को जब मिक्स करते हैं तो फ्री एनर्जी चेंज क्या होता है, है ना। फिर क्लॉसियस क्लैपिरॉन इक्वेशन है, हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन है, इससे आता है, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से एक नया क्वेश्चन आएगा ही आएगा। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में जो पढ़ते हो ना, del G is equal to minus N F N E F, ये जो रिलेशन है इससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और फैराडे लॉ से एक न्यूमेरिकल आता है और इससे आता है।
ठीक है, ये होता है आपका नर्न्स्ट इक्वेशन, ठीक है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल और फैराडे लॉ, इससे एक ना क्वेश्चन न्यूमेरिकल आएगा ही आएगा। तो आप अगर देखोगे ना ध्यान से तो क्वेश्चन का पैटर्न्स ना लगभग वही रहता है, पूछने का तरीका भी वही है। मतलब दस तरह का क्वेश्चन मिला लो पूरा थर्मोडायनेमिक्स में, दस अलग अलग तरीके का क्वेश्चन अगर आप पढ़ लिए, अलग अलग तरीकों से बना हुआ क्वेश्चन पढ़ लिए, उसके पीछे का बेसिक समझ गए, बेसिक समझ गए इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आप केवल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को उठा के बनाना चालू करोगे तो उससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है, उससे खाली आप प्रैक्टिस कर रहे हो जो क्वेश्चन है उसका, उसी में थोड़ा सा चेंज करके दे देगा ना तो आप फंस जाओगे फिर। मतलब जो दस क्वेश्चन बना रहा हूँ ना, दस क्वेश्चन को अगर आप कॉन्सेप्ट भी समझ लिए तो आपका ये कंप्लीट हो गया सिलेबस, ठीक है। बहुत ज़्यादा अंतर होता नहीं है, इसी चीज़ को मेन अपने को समझना होता है। फिर आ जाइए नेक्स्ट आपका transport phenomena and rate process. ये एक सब्जेक्ट होगा आप लोग का ट्रांसपोर्ट फिनोमिना का, सब में रहता है। ट्रांसपोर्ट फिनोमिना में एक मोमेंटम ट्रांसफर है, ठीक है। विस्कोसिटी से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन आ जाता है कि लिक्विड जब फ्लो करता है तो ये सब जो विस्कोसिटी से रिलेटेड आता ही है, ठीक है। बर्नौली इक्वेशन से एक दो क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। उसके बाद पाइप का एक दो क्वेश्चन आता है, ठीक है। पाइप जो वाटर पाइप फ्लो कर रहा है तो उसमें मास ट्रांसफर कितना होगा, ये सब क्वेश्चन आता है। इसके चांसेस कम है, बट हाँ कंडक्शन और फूरियर लॉ ये तो फिक्स है, हर बार ये फिक्स है, ठीक है। जो हीट ट्रांसफर का एक ना एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट फिक्स है, उसमें से मतलब फूरियर्स लॉ का एक क्वेश्चन तो आना ही है, वो भी न्यूमेरिकल आना है, दो मार्क्स का, ठीक है। कन्वेक्शन में हीट ट्रांसफर है ना, हीट ट्रांसफर से क्वेश्चन आना ही आना है। हीट ट्रांसफर से जितने भी न्यूमेरिकल है ना वो करने हैं। ये जो फूरियर्स लॉ है ना, इसी से ही क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं हर बार, ठीक है। ये दे दिया जाएगा, ऐसे दो ठो प्लेट दे दिया जाएगा, ठीक है। ये दो प्लेट में यहाँ पे इतनी हीट जा रही है, फिर यहाँ का इक्विलिब्रियम को, यहाँ का आपका कांस्टेंट दे दिया जाएगा, ठीक है, इधर का कांस्टेंट दे दिया जाएगा, फिर यहाँ से हीट निकले तो इधर कितना पहुँचेगा, इस टाइप का क्वेश्चन जो कि रिपीटेड है, हर साल हर बार रिपीटेड है, ठीक है। ब्लैक बॉडी रेडिएशन से एक दो क्वेश्चन आएगा, और इसमें ज़्यादा वेरिएशन भी नहीं है, मतलब एक सिंपल सा आपको फॉर्मूला रटना है, उससे रिलेटेड अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस करने हैं। फिर आपसे दो मार्क्स का क्वेश्चन आता ही है, एक न्यूमेरिकल आएगा, एक आध थ्योरी आएगा यहाँ से, ठीक है। ये तो हीट ट्रांसफर हो गया, फिर मास ट्रांसफर से आएगा। मास ट्रांसफर से फिक्स है diffusion law, Fick's law, Fick's law तो फिक्स है, ठीक है, क्योंकि हर जो फेज ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो फिक्स लॉ के बेस पे होता है। तो इसका जो फिक्स लॉ है, Fick's first law, Fick's second law, इसमें से एक ना एक न्यूमेरिकल पक्का आना ही है, हर बार आ रहा है, ठीक है।
ये जो है उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है अभी तक, ठीक है। एक दो क्वेश्चन कभी कभी आ, आ सकता है यहाँ से। हाँ, ये वाला इंपॉर्टेंट है आपका first order reaction, reaction rate constant, Arrhenius equation, ये इंपॉर्टेंट है। ऑक्सीडेशन काइनेटिक्स, ऑक्सीडेशन काइनेटिक्स में आपका मतलब कोरोजन का भी एक दो क्वेश्चन इसके अंदर आता है कि ऑक्सीडेशन कितने रेट से हो रहा है तो कोरोजन रेट निकालो, ठीक है। आर्हेनियस इक्वेशन से एक दो क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, है ना। तो मेन यहाँ पे जो जो मैं बता रहा हूँ, मेन जो क्वेश्चन आता है ना वो हीट ट्रांसफर से आता है और एक ये फिक्स लॉ से आता है, ठीक है। कभी कभी कुछ क्वेश्चंस आपका ये केमिकल काइनेटिक्स से एक दो क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ये सिलेबस समझ लिए। नेक्स्ट अब देखो मिनरल प्रोसेसिंग से देखो, mineral processing and extractive metallurgy, इसको थोड़ा सा अलग अलग रखो आप, मैं इसको मिक्स नहीं करता हूँ क्योंकि देखो मिनरल प्रोसेसिंग आपका अलग सब्जेक्ट है तो हमको उस लेवल के थिंकिंग होती है, है ना। हम लोग कभी भी इसको एक साथ ये नहीं समझ पाते कि एक्सट्रैक्टिव Metallurgy का पार्ट है, हम लोग सब्जेक्ट वाइज सोचते हैं। सब्जेक्ट वाइज मतलब मिनरल प्रोसेसिंग हम अलग सब्जेक्ट सोचते हैं, ठीक है। तो मिनरल प्रोसेसिंग से आपका कम्युनिशन से एक दो क्वेश्चन कभी कभी पूछा गया है, बॉन्ड लॉ वगैरह है ना, जब क्रशिंग करते हैं, ग्राइंडिंग करते हैं तो उससे जब टूटता है तो बॉन्ड एक है बॉन्ड लॉ कि कितना एनर्जी आपको अप्लाई करना पड़ेगा, उससे एक आध क्वेश्चन कभी आया है। साइज क्लासिफिकेशन से एक दो क्वेश्चन आता है सीव एनालिसिस से। सीव एनालिसिस जो होता है ना, अलग अलग मेस साइज का सीव होता है, तो सीव एनालिसिस से एक दो क्वेश्चन आया हुआ है पहले। फ्लोटेशन से हर बार एक थ्योरी क्वेश्चन आता है, न्यूमेरिकल नहीं आता यहाँ से। ग्रेविटी मेथड ये सबसे आपका, हाँ इससे आता है एक जो मेथड ग्रेविटी या जिगिंग से आता है, जिसमें आपका आ, ये स्टडी स्टेट फ्लो, ठीक है, और टर्बुलेंस फ्लो, इससे रिलेटेड एक तो क्वेश्चन आता ही है, स्टडी स्टेट फ्लो और टर्बुलेंस फ्लो, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है इसमें, ठीक है। बाकी क्वेश्चन आपका यहाँ से उतना नहीं आता है, मिनरल प्रोसेसिंग से क्वेश्चन जो है वो कम आते हैं। आना भी होता है तो जो मैं बता रहा हूँ ना, एक दो थ्योरी क्वेश्चन आपका फ्लोट फ्लोटेशन से आता है, जिगिंग वगैरह का प्रिंसिपल आता है मैचिंग करने वाला, या न्यूमेरिकल भी आता है ना, तो आपको वही है steady state flow, turbulence flow, इससे रिलेटेड मतलब लिक्विड से रिलेटेड आता है, फ्लो वाला ये क्वेश्चन आता है, है ना। फिर material and energy balance in metallurgical process, ठीक है, यहाँ पे एनर्जी बैलेंस या मटेरियल प्रोसेस में मेन जो आता है आपका ना, वो मटेरियल चार्जिंग वाला आता है। जैसे मुझे एक टन पिग आयरन बनाना है तो कितना टन हमको सारे रॉ मटेरियल कितना चार्ज करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन आया हुआ है कि मुझे अगर एक टन पिग आयरन बनाना है तो how much iron ore should be charge, ये कितना हमको आयरन ओर डालना है, है ना, वो सब आता है क्वेश्चन, वो सब हम लोग पढ़ेंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है, उसमें कुछ नहीं है। नॉन फ्रेश एक्सट्रैक्शन से न्यूमेरिकल कम आते हैं, थ्योरी क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, थोड़ा सा बस समझना रहता है, नॉन फ्रेश एक्सट्रैक्शन को देखना पड़ता है कि क्या क्या प्रोसेस है, नाम क्या क्या है एक्सट्रैक्शन प्रोसेस का, वो थ्योरी क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। आयरन और स्टील मेकिंग से वही जो बताया मटेरियल बैलेंस की कितना आपको चार्ज करना है, कितना आयरन और चार्ज करना है या कितना फ्लक्स चार्ज करना है, ये कुछ क्वेश्चंस न्यूमेरिकल बनते हैं, ठीक है। स्लैग वगैरह का क्वेश्चंस एक आध बार आ सकता है, और स्लैग वगैरह से कई बार जो क्वेश्चन आते हैं ना वो थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड भी होते हैं। उस क्वेश्चन जो रहते हैं वो थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड रहते हैं, क्योंकि प्रिंसिपल एक्सट्रैक्टिव Metallurgy पूरा थर्मोडायनेमिक्स से कनेक्टेड है, क्योंकि पूरी केमिकल रिएक्शन है और केमिकल रिएक्शन थर्मोडायनेमिक्स पे डिपेंड करता है, तो कई बार दोनों में मतलब आता है, ये मान के चलो आप। स्लैग की बेसिसिटी वगैरह है, ठीक है। और एक दो एक दो थ्योरी क्वेश्चन आएगा ही, आयरन और स्टील मेकिंग से एक या दो थ्योरी क्वेश्चन फिक्स है, ठीक है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन में यही सब आता है मटेरियल्स और एनर्जी बैलेंस का। और स्टील मेकिंग में स्टील मेकिंग में भी ऐसा खास कुछ नहीं है, एक दो थ्योरी क्वेश्चन आएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा कुछ न्यूमेरिकल आना नहीं है, आना भी है तो थर्मोडायनेमिक्स बेस्ड आएगा, क्योंकि देखो आयरन मेकिंग और स्टील मेकिंग जो है ना इंपॉर्टेंस तो रखता है, बट हमारे प्रैक्टिकल उसमें इंपॉर्टेंस रखता है, प्रैक्टिकल इंटरव्यू वगैरह में, क्योंकि प्लांट ज़्यादातर स्टील प्लांट है। लेकिन GATE में जब आप घुसते हो तो iron making steel making individually subject ज़्यादा मैटर नहीं करता है, वो एक्सट्रैक्टिव Metallurgy का छोटा सा पार्ट है वो, है ना। थ्योरी क्वेश्चन तो आता है आयरन और स्टील मेकिंग से। सेकेंडरी स्टील मेकिंग से अगर आप देखोगे तो डीऑक्सीडेशन, आर्गन स्टीरिंग, डीऑक्सीडेशन वगैरह में डीगैसिंग का क्वेश्चन जरूर आता है, एक क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी सीवर्ट्स लॉ का, वो सीवर्ट्स लॉ भी थर्मोडायनेमिक्स का ही पार्ट है, ठीक है। डीसल्फराइजेशन वगैरह का आपका फेवरेबल कंडीशन क्या है, ये क्वेश्चन आने के चांसेस है। इंक्लूजन शेप कंट्रोल से थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ये मैन्युफैक्चरिंग वगैरह से थ्योरी क्वेश्चन बनते हैं। बाकी जो क्वेश्चन जो बनते हैं वो थर्मोडायनेमिक्स बेस्ड होते हैं, जैसे आपका डीगैसिंग का सीवर्ट्स लॉ से रिलेटेड है, ठीक है। कंटिन्यूअस कास्टिंग से क्वेश्चन आते नहीं हैं, कंटिन्यूअस कास्टिंग से जो आते हैं वो जो कास्टिंग फाउंड्री जो होता है ना उससे आते हैं। फाउंड्री में भी जो सॉलिडिफिकेशन टाइम है, फ्रीजिंग टाइम है, है ना, जो चेवरन रूल करके है, उस रूल में से एक दो न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है। बाकी ये कंटिन्यूअस कास्टिंग से एक दो थ्योरी क्वेश्चन आएंगे, न्यूमेरिकल यहाँ से आने वाला नहीं है। मतलब न्यूमेरिकल के लिहाज से अगर आप देखोगे ना तो थर्मोडायनेमिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्मोडायनेमिक्स अगर आप समझ गए तो एक्सट्रैक्टिव Metallurgy को आप पूरा समझ गए, ये मेन है। फिजिकल Metallurgy में देखो, फिजिकल Metallurgy में आयनिक बॉन्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके, जो जो बॉन्ड वाला जो होता है ना एक, ठीक है, उसमें से एक दो क्वेश्चन थ्योरी आ सकता है, थ्योरी क्वेश्चन बनते हैं ज़्यादातर इससे। क्रिस्टल स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रिस्टल स्ट्रक्चर में केवल ऐसा नहीं कि क्रिस्टल स्ट्रक्चर ही आएगा, उस बेसिक है क्रिस्टल स्ट्रक्चर मटेरियल साइंस का। जब तक आप अच्छे से क्रिस्टल स्ट्रक्चर को नहीं समझे हो तब तक आगे फेज डायग्राम वगैरह को, फेजेस को, अलॉयज को, इसको आप नहीं समझ सकते, है ना। फिर उसके बाद मिलर इंडाइसिस वाला है, उसको भी नहीं समझ पाओगे। तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर से आएगा, एक दो थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है। पॉलीमर वगैरह से ऐसा कुछ आता नहीं है। हाँ, एक्सरे डायफ्रैक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन हमेशा फिक्स है, किससे? ब्रैग्स लॉ जो होता है ना, crystal structure determination, Bragg's law जो है, उसके बाद powder method, rotating crystal method, ये सब जो डिफ्रैक्शन पैटर्न के बेस पे हम क्रिस्टल स्ट्रक्चर निकालते हैं, इससे एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन हर साल फिक्स है, आता ही है ये, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है मेटलोग्राफ में। और फिर इसमें से न्यूमेरिकल कुछ नहीं आता है, एसईएम से, ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप वगैरह से कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन आता नहीं है, वैसे थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है। क्रिस्टल इम्परफेक्शन में देखो, क्रिस्टल इम्परफेक्शन में सब कुछ इंपॉर्टेंट है। पॉइंट्स डिफेक्ट से रिलेटेड भी न्यूमेरिकल आता है कि जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो कितना वैकेंसी बढ़ेगा। लाइन डिफेक्ट में डिसलोकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डिसलोकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है। Combination of dislocation, dissociation of dislocation, force on dislocation, ठीक है, स्ट्रेस फील्ड अराउंड डिसलोकेशन, ठीक है। और डिसलोकेशन समझने के लिए आपको Miller indices of plane and direction ये जानना जरूरी है कि प्लेन एंड डायरेक्शन क्या है, प्लेनर डेंसिटी क्या है, ठीक है, डायरेक्शनल डेंसिटी क्या है, डिसलोकेशन का बर्जर वेक्टर क्या है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट डिफेक्ट, लाइन डिफेक्ट, ठीक है। सरफेस डिफेक्ट भी इंपॉर्टेंट है। सरफेस डिफेक्ट में आपका ग्रेन बाउंड्री से रिलेटेड एक दो न्यूमेरिकल बनते ही हैं, ठीक है। कोहेरेंट, सेमी कोहेरेंट, ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉइंट, लाइन और सरफेस डिफेक्ट एकदम इंपॉर्टेंट है। फिर आ जाओ आप डिफ्यूजन में। डिफ्यूजन में जैसे मैंने बताया ना, ये एक तरह से मास ट्रांसफर ही है अगर देखा जाए तो, ठीक है। एटॉमिक लेवल पे जो मास ट्रांसफर होता है, ये तो बेसिक्स है, फेज, फेज ट्रांसफॉर्मेशन का बेसिक्स है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन के होगा तभी आपका फेज ट्रांसफॉर्मेशन होगा। तो बताया ना, इसमें एक, एक न्यूमेरिकल फिक्स है डिफ्यूजन से, है ना। स्टेडी स्टेट में जो, जो लॉ है ना, ठीक है, डिफ्यूजन जो लॉ है उससे क्वेश्चन, एक नए क्वेश्चन बहुत फिक्स ही है हर बार से।
ठीक है, और ज़्यादा नहीं है, हालांकि बहुत कुछ यहाँ पे देखो दिया है लेकिन इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। ठीक है, दो स्टेडी स्टेट जो डिफ्यूजन है, दो लॉ है ना, ठीक, वो दो लॉ को ही पढ़ना होता है डिफ्यूजन का, बस उसी से न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल आता है, बाकी आज तक ऐसा कुछ आया नहीं है अभी तक। ठीक है, फेज ट्रांसफॉर्मेशन में देखो, हाँ फेज ट्रांसफॉर्मेशन में जो जो जो, जो दिया है ना, heterogeneous and homogeneous nucleation growth, ये एक तरह से सॉलिडिफिकेशन का भी पार्ट हो गया। ये सॉलिडिफिकेशन से एक दो न्यूमेरिकल आ जाता है। सॉलिडिफिकेशन में जो हम लोग पढ़ते हैं ना, रेडियस ऑफ न्यूक्लियाई, न्यूक्लिएशन कैसे होता है, ठीक है, जो न्यूक्लियाई बनता है वो न्यूक्लियाई का क्रिटिकल रेडियस होना चाहिए, इस क्रिटिकल रेडियस का नहीं है तो डिजॉल्व हो जाएगा। तो क्रिटिकल रेडियस से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसमें फ्री एनर्जी से रिलेटेड जो क्वेश्चन है सॉलिडिफिकेशन वाला पार्ट से, वो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सॉलिडिफिकेशन इन आइसोमॉर्फस, सॉलिडिफिकेशन समझना तो बहुत आसान है, ऐसा कुछ है नहीं इसमें। फेज डायग्राम थ्योरी क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल है, आप पढ़ सकते हो। हाँ, फेज डायग्राम से जो आना है वो लीवर रूल से ही आना है न्यूमेरिकल क्वेश्चन। न्यूमेरिकल क्वेश्चन मैं ज़्यादा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि न्यूमेरिकल क्वेश्चन में ही हम अटकते हैं। ठीक है, थ्योरी क्वेश्चन जैसे तैसे जोड़ तोड़ करके हम लोग बना भी लेते हैं। कास्ट स्ट्रक्चर, माइक्रो सेग्रीगेशन, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सब थ्योरी है सब। ठीक है, कोरिंग वगैरह, माइक्रो सेग्रीगेशन वगैरह, ये सब पूरा थ्योरी है। Solid state transfer transformation, precipitation, spheroidal decomposition, ordering, massive transformation, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें से एक क्वेश्चन नहीं आता है न्यूमेरिकल के नाम पे, ये सब थ्योरी क्वेश्चन है और उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं रखता है। ये जो पार्ट है ना, खाली नाम बड़े बड़े दिए हैं, क्वेश्चन वेश्चन कुछ आता नहीं है। एक दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा यहाँ से, ठीक है, ज़्यादा फिर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा नहीं। हाँ, ये आ सकता है principle of heat treatment of steel, triple T और सीसीटी डायग्राम, एक क्वेश्चन फिक्स है। ट्रिपल टी डायग्राम से एक थ्योरी क्वेश्चन फिक्स है, ठीक है, न्यूमेरिकल तो नहीं है बट एक थ्योरी क्वेश्चन हमेशा फिक्स पूछा ही जाता है यहाँ से आपका एक। ठीक है, सरफेस हार्डनिंग ट्रीटमेंट से भी एक क्वेश्चन है, ठीक है, खाली न्यूमेरिकल नहीं है यहाँ पे, खाली थ्योरी क्वेश्चन है, क्योंकि इसका न्यूमेरिकल जो बनता है वो आपका डिफ्यूजन से बनता है। सरफेस ट्रीटमेंट में जो है डिफ्यूजन होता है ना, उसके बेस पे बनता है न्यूमेरिकल, ठीक है, उसमें आ गया तो इससे एक आध पूछेगा तो थ्योरी क्वेश्चन पूछ सकता है। रिकवरी, रिक्रिस्टलाइजेशन, ग्रेन ग्रोथ, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। रिकवरी, रिक्रिस्टलाइजेशन, ग्रेन ग्रोथ से कुछ क्वेश्चन कभी कभी आया हुआ है, ठीक है, ग्रेन ग्रोथ का जो फॉर्मूला है, बाकी थ्योरी क्वेश्चन ही आता है। हीट ट्रीटमेंट से भी थोड़ा थ्योरी ही आता है, थोड़ा बहुत जो यहाँ से न्यूमेरिकल आता है वो मैंने बताया ना, डिफ्यूजन वगैरह से आता है, ठीक है, फोरियर्स लॉ जो है उससे आता है।
हाँ ये इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक ऑप्टिकल मटेरियल, एक दो क्वेश्चन आया हुआ है मैग्नेटिक है ना, मैग्नेटिज्म वाला कुछ कुछ न्यूमेरिकल आया हुआ है, ऑप्टिकल से आया हुआ है, इसमें से न्यूमेरिकल आया हुआ है, इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज एक दो न्यूमेरिकल आया हुआ है, इंपॉर्टेंट है। कोरोजन, कोरोजन से थ्योरी क्वेश्चन तो आता ही है, कभी कभी आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आ जाता है, ठीक है, जो कि थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड रहता है। कोरोजन रेट क्या होगा, या फिर आ, जो मैंने बताया ना इसका जो रिलेशन होता है नर्स इक्वेशन है ना, माइनस एन ई एफ वाला, इससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन कोरोजन से रिलेट करके दे देते हैं कई बार इसी को, ठीक है। फिर इसमें आ जाइए मैकेनिकल Metallurgy में। ये मैकेनिकल Metallurgy ना बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल के लिहाज से, जैसे मैंने बताया ना, एक थर्मोडायनेमिक्स इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, दूसरा फिर मटेरियल साइंस इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि मटेरियल साइंस में काफ़ी कुछ आ रहा है। फिर ये आपका इंपॉर्टेंट है मैकेनिकल Metallurgy. स्ट्रेस टेंसर से एक नया क्वेश्चन आना ही है, स्ट्रेन स्ट्रेस टेंसर से एक क्वेश्चन हमेशा आता है, मोर लॉ से, ये जो मोर सर्कल है इससे आना ही है, ठीक है। स्टिफनेस से भी क्वेश्चन आ जाता है, yield criteria, plastic deformation, slip और ट्विनिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्लिप और ट्विनिंग, इसके अंदर काफ़ी कुछ आता है। स्लिप और ट्विनिंग के अंदर काफ़ी कुछ डिसलोकेशन मूवमेंट से रिलेटेड, नेब्रो हियरिंग क्रीप हो गया, ठीक है। स्लिप और ट्विनिंग तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर इसके अंदर क्रिटिकल रिजॉल्व शेयर स्ट्रेस से एक क्वेश्चन आना ही है, ओके। डिसलोकेशन थ्योरी जो दिखा, देखो डिसलोकेशन थ्योरी जो बताया था ना आपको, डिसलोकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आना ही है। एज स्क्रू मिक्स डिसलोकेशन से आना है। मल्टीप्लिकेशन ऑफ डिसलोकेशन, ठीक है, स्ट्रेस फील्ड अराउंड डिसलोकेशन जो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। Partial dislocation, dislocation interaction reaction, dislocation reaction combine होगा तो कब कंबाइन होगा, या डिसोसिएट होगा तो कब डिसोसिएट होगा, ठीक है। इसमें फिर आपका जब डिसोसिएशन होता है तो पार्शियल डिसलोकेशन बनता है, ठीक है। और फिर विथ ऑफ डिसलोकेशन होता है, स्टैकिंग फॉल्ट होता है, बहुत कुछ है इससे रिलेटेड बहुत सारे न्यूमेरिकल बनते हैं। स्ट्रेंथनिंग मैकेनिज्म से एक नया न्यूमेरिकल फिक्स है, या तो ग्रेन बाउंड्री स्ट्रेंथनिंग से फिक्स है या फिर आपका स्ट्रेन हार्डनिंग से। ग्रेन बाउंड्री स्ट्रेंथनिंग में आपका लॉ है ना, कौन सा लॉ है, जो ग्रेन साइज जब कम होता है तो स्ट्रेंथ बढ़ता है, ठीक है, एक लॉ है। तो ग्रेन बाउंड्री स्ट्रेंथनिंग और स्ट्रेन स्ट्रेन हार्डनिंग, इससे एक न्यूमेरिकल हमेशा फिक्स आना ही है। सॉलिड सॉल्यूशन स्ट्रेंथनिंग से ज़्यादा कुछ नहीं आता है, इससे भी कुछ नहीं आता है, एकदम न्यूमेरिकल नहीं आता है, इससे थ्योरी आ सकता है। हाँ, फ्रैक्चर, फ्रैक्चर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन फिक्स है हमेशा। ग्रिफिथ थ्योरी से एक क्वेश्चन आना ही है, इसका जो सिंपल सा एक है ना क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल है इसका, ऐसा करके अंडर रूट, ठीक है, सी, इसके जो प्रोपोर्शनल होता है, है ना। फ्रैक्चर से एक क्वेश्चन तो फिक्स है हमेशा, ग्रिफिथ थ्योरी से एक क्वेश्चन आना ही है, फ्रैक्चर टफनेस से एक क्वेश्चन आना ही है, ठीक है। जो क्रैक लेंथ के बेस पे जो न्यूमेरिकल आता है ना वो फिक्स है, हमेशा फिक्स रहता है। फटीग, फटीग इंपॉर्टेंट है, फटीग और क्रीप, क्रीप से तो न्यूमेरिकल नहीं आता है, बट फटीग से कई बार, कई बार आपका न्यूमेरिकल पूछा गया है। फटीग में इसको फटीग साइकिल निकालने के लिए जो आता है ना, अलग अलग फटीग साइकिल होता है, तो फटीग से एक न्यूमेरिकल लगभग पूछा ही है हर साल, ये इंपॉर्टेंट है। फटीग इंपॉर्टेंट है, फ्रैक्चर वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, स्ट्रेंथनिंग मैकेनिज्म से एक क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, डिसलोकेशन थ्योरी है मतलब पूरा पढ़ना ही है डिसलोकेशन को, एक चीज़ नहीं छोड़ना है, डिसलोकेशन से दो तीन क्वेश्चन आना है, फिक्स है। क्रीप है, जो क्रीप है उससे क्वेश्चन ऐसा नहीं आता है, आना है तो न्यूमेरिकल आता है, न्यूमेरिकल नहीं आता है, थ्योरी क्वेश्चन आता है क्रीप से, ठीक है। ये लास्ट आई थिंक है ना, मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग से देखते हैं। कास्टिंग, कास्टिंग से मेन जो आता है न्यूमेरिकल, एक ही टाइप का न्यूमेरिकल ज़्यादातर जो पूछा गया वो है सॉलिडिफिकेशन टाइम वाला, ठीक है, जो चेवरॉन रूल है ना, ठीक है, जिसमें बोलता है कि T is directly proportional to V by A, है ना, वी बाई ए का स्क्वायर, इसी से हम हमेशा आया है क्वेश्चन सॉलिडिफिकेशन टाइम वाला। इसी को घुमा के कभी अलग तरीके से कभी अलग तरीके से पूछा गया है, केवल इसी के बेस पे अभी तक मैंने जितने क्वेश्चन पूछ देखे हैं ना वो कास्टिंग से यही आया है। उसके बाद जितने भी आता है वो पूरा थ्योरी आता है, थ्योरी बेस्ड आता है, और कास्टिंग डिफेक्ट्स आता है। मैन्युफैक्चरिंग में डिफेक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, डिफेक्ट से हमेशा कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है। और मैन्युफैक्चरिंग से एक और चीज़ पूछने का तरीका है पार्ट्स, ये पार्ट्स किस मेथड से बना है, ये पार्ट्स किस मेथड से बना है, ये डिफेक्ट्स किस प्रोसेस में होता है, ये डिफेक्ट किस किस प्रोसेस में होता है, डिफेक्ट्स और पार्ट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। न्यूमेरिकल में कास्टिंग से एक न्यूमेरिकल आता है, ठीक है। हॉट वर्किंग कोल्ड वर्किंग से ऐसा कुछ तो आता नहीं है क्वेश्चन वगैरह, ठीक है। हाँ, रोलिंग से एक न्यूमेरिकल आता ही है, जो मेटल वर्किंग प्रोसेस से जो न्यूमेरिकल आता है ना रोलिंग से आता है, आता भी है तो या तो एक्सट्रूजन से कुछ क्वेश्चन आया हुआ है पहले भी, ठीक है, वायर ड्राइंग से थोड़ा बहुत कुछ क्वेश्चन आए हुए हैं, बाकी ऐसा कुछ क्वेश्चन आता नहीं है। रोलिंग से, एक्सट्रूजन से, वायर ड्राइंग से एक दो क्वेश्चन बनता है बस, बाकी पूरा थ्योरी है। डिफेक्ट्स भी बस पूछता है, जितना भी मैं देखा हूँ डिफेक्ट्स को बहुत ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है, डिफेक्ट्स क्वेश्चन पूछा ही जाता है हमेशा। मेटल ज्वाइनिंग, मेटल ज्वाइनिंग में जो न्यूमेरिकल आता है हमेशा से मैं एक ही टाइप का न्यूमेरिकल ज़्यादातर जो पूछते हैं देखा हूँ, हीट ट्रांसफ़र वाला।
है ना। वो आर्क आर्क वेल्डिंग का ही पूछता है। आर्क वेल्डिंग में आपका वोल्टेज बताया जाएगा, करंट बताया जाएगा, फिर हीट ट्रांसफ़र कितना हुआ है, मेटल ट्रांसफ़र कितना हुआ, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन हमेशा फिक्स रहता है आर्क वेल्डिंग से। बाकी पूरा न्यूमेरिकल पूछा जाता है, तो सॉरी थ्योरी पूछा जाता है। थ्योरी को मैं कम तवज्जो क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि जब हम पढ़ते हैं ना तो थ्योरी चीज़ें बन जाती है, लेकिन मेन दिक्कत कहाँ होती है, न्यूमेरिकल्स में, ठीक है। क्योंकि आजकल न्यूमेरिकल भी कैसे हो गया, आपको फिल इन द ब्लैंक्स वाला न्यूमेरिकल होता है, है ना, आपको ऑप्शन भी ऑप्शन भी नहीं मिलते हैं सही आंसर के लिए, तो एग्जैक्ट बनाना पड़ता है ना, इसलिए इसमें भी आपका डिफेक्ट इंपॉर्टेंट है, जॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आपका न्यूमेरिकल जो है वही हीट ट्रांसफ़र वाला। पाउडर Metallurgy से तो आज तक कोई क्वेश्चन पूछा नहीं है न्यूमेरिकल के नाम पे, थ्योरी के नाम पे एक ही क्वेश्चन पूछता है हमेशा से, कौन सा प्रोडक्ट बनता है पाउडर Metallurgy से, बस, ठीक है। एनडीटी से एक क्वेश्चन आता ही है, न्यूमेरिकल तो कुछ बनता ही नहीं है इसमें, ऐसा कुछ बिल्कुल इसमें न्यूमेरिकल है ही नहीं। थोड़ा बहुत जो आता है उसका प्रिंसिपल से रिलेटेड आता है कि अल्ट्रासोनिक इसमें से कौन सा टेस्ट सबसे अच्छा है, हेयर लाइन क्रैक को कौन डिटेक्ट करता है, या डाई पेनिट्रेंट से क्वेश्चन से आ जाता है कि आपका किस प्रिंसिपल पे काम करता है, ठीक है, ये है। तो मैंने ये इंपॉर्टेंस आपको बता दिया, ठीक है। तो इम्पोर्टेंस जो मैंने बताया है उसी के बेस पे हम लोग पूरा पढ़ेंगे, ठीक है। जो चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको ज़्यादा समय दे के पढ़ेंगे, उसको एकदम बेसिक से चालू करेंगे, बेसिक से पढ़ेंगे, और मैं आपको टू द पॉइंट एक एक चीज़ पढ़ाऊंगा, ठीक है। टू द पॉइंट आप लोग के लैंग्वेज में जैसे मैं बताता हूँ हिंदी में, ठीक है। आप लोग कभी भी ट्वेंटी फोर सेवन मुझसे कोई भी क्वेश्चन है वो आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो मैं आप सबको ज़रूर बोलूँगा कि आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट होगा तो मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा पढ़ाने में, ठीक है। और मुझे अगर सपोर्ट मिलता है तो मैं हमेशा इसको कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। और मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा ज़रूर आप लोगों को पढ़ाने के लिए, ठीक है। तो आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन करें। Okay, thank you so much.